क्रशी मंतरी कमल पटेल ने एलान करते हुए कहा कि हर्दा में 105 एकड़ जमिन पर सेंटर ओफ एक्सिलिंस का निर्मान किया जाएगा वहीं किसान भाईयों को प्रसिक्षित कर उन्हें सबजी और फलो की खेपी करने के लिए उच्च गुणमत्ता वाले बीज उपलब्द करा जाएंगे जिसे गेहु उत्पादन के बाद मद्वदेश आब फलो और सब्जियों के उत्पादन में भी नंबर वन बनेगा इसे चोटी किसानों की आय भी बड़ीगी किसान कर लियान एवं क्रशी मंत्री कमट पटेल ने कहा कि गेहु उत्पादन में जहां मद्वदेश फलो और सब्जियों के उत्पादन में भी नंबर वन बनने जा रहा है मंत्री पटेल ने बताया है कि इसराइली कमपनी और भारस सरकार के सहियोग से अब हर्दा जिले के बोड़ गाओं और जहांजरी के बीच 105 एकड़ फैली जमीन पर सेंटर लॉफ एक्सलेंस खोला जा अब देश में पंजाब अरियाना को पिछे छोड़ा प्रती एक्टर नंबर वन है चना उत्पादन में हम नंबर वन है लेकिन आप सब्जियों के उत्पादन में भी हम नंबर वन बनने जा रहे हैं और उसके लिए इजराइल सरकार के सहियोग से मसाव उनकी एजन्सी है इससे मानी प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने कि एम मुश किया करार किया है भारे सरकार ने वह हमको तकनिक इसराइल देगा और उसके सहियोग से हर्दा के खिरक्या के खिरक्या तेंसिल के ग्राम पंचाल पारंगा के ग्राम बोर्णगाओं जाजरी के पीच में 105 एक कबल पटेल ने कहा सबजियों और फलों का अधिक मात्रा में निर्यात किया जाएगा जिससे किसानों की आये कई गुना बढ़ेगी जितना किसान 20 एकड में कमाता है अब वो एक एकड में सबजियों और फलों की खेती कर कमा लेगा वहीं दूसरी और इससे मद्वदेश के गाओं आत्म निर्भर होंगे मंद्री पटेले प्रधान मंत्री मोदी केंदरी क्रशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान का धन्यवाद देते वे कहा कि प्रदेश के किसानों के लिए एतिहासिक कदम के साथ हर्दा जिले के लिए बड़ी इस्राइल के सहयोग से सब्जी या खल उसके पीज प्यार किये जाएंगे उत्पाधन जिले और सिर्फ जिले इनी सम्माग और पाकि इंदोर भोपार और आदा मत्री प्रदेश को मत्री प्रसेक्शन देंगे जिससे हमारे सब्यों को पाधन बढ़ेगा एक वालिटी की लेगा और रियाद भी करेंगे उसके में भी को स्वयोग करेंगे जिससे हमारे किसानों की आयफ कई गुना बढ़ेगी जनसंग बढ़ रही है जमीरे कम हो रही है जितना 20 एकड़ में किसान कमाता हुटता एक एक एकड़ में कमाने और इससे हम मद्धिप्रदेश का प्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहां द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना यूजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे यूजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है यूजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपए या की पहली किस्त यूजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्प लाइन डंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेशन हम करते हैं सत्यका अनवेशा तखल नियूस आपके ख़त में आप देख रहे हैं तखल नियूस